श्री गुरु चरन सरोज रजत निज मन मुकुर सुधा बर नुरगु वर विमले जसु जो दायकु फले चाः बुधि हीन तनु जानिके सुमिरों पवन कुमार बलबुधि वीद्या देहु मोही हरहु कलेश विकार हो जै हनुमान ग्यान गुण सागर। जै कपी सेति हुँ लोकु जागर। नाम दूत अतुलित बल्धामा अंजनि पूत पावन सुत नामा। हो महावीर विक्रम बजरंगी। कुमती निवार सुमती के संधी। गंचन भर्न दिराज सुभेसा। कानने कुंडले कुंचित के साथ। हाथ बद्र अरू ध्वजा विराजे। कान्धे मुझ जने उसाज। शंकर सुवन के स्री नंदन। पेज प्रताव महा जगवंदन। हो बीद्यावान गुणियति चातु। राम काज करिवे को आतु। तबू चरित सुने बेपू रसिया। प्राम लखन सी तावन बसिया। सुच्म रूप धरिसी अहीं दिखावा। विकट रूप धरि लंक जरावा। भीम रूप धरि असुर संहारे। राम चंद्र के काज सवारे। हो लाए सजीवन लखन जियाए। श्री रगुवीर हरशी उरलाए। रगुप ते के नहीं बहुत बढाई। तुम मम प्रिया भरते ही समभाई। हो सहस बदन तुम्हरो जश गावे। हस कही श्रीपती कंठ लगावे। सन का दिक गहमा दिमुनी सा। नारग सारग सहित अही सा। हो जम कुवेर दिग पाल जहां आते। कभी को वीद कही सके कहां आते। तुम उपकार सुभी वही की रां। राम मिलाए राज पर्दि दीना। हो तुम्हरो मंत्र विभी शन माना। लंकेश्वर भय सब जग जाना। जुग सहस्त जो जन पर भान। लियो ताहि मधुर पर जान। हो प्रभु मूद्री का मेली मुखमाही। जल धिलांगी गए अचरज नाही। बुर्गम काज जगत पेजेते। सुगम अनुम्ह तुम्हरेते। हो रामदुआरे तुम रखवारे। हो तुना आग्या बिनुपैसारे। सब सुख लहे तुम्हारी सर्ना। तुम्हर अक्षक का हूँ को डर्ना। हो आपन तेज सम्हारो आपे। तीनों लोग हाक देखा पे। भूत पिसाच निकट नहीं आगे। महावियर जब नाम सुनावे। हो ना से रोग हरे सब पीरा। जपत निरंतर हनुमत भीरा। संकट के हनुमान छुरावे। मन कम वचन ध्रान जो लावे। हो सब पर राम तपस्वी राजा। तिनके काजे सकले तुम साजा। और मनूरत जो कोई लावे। सोई आमित जीवन फल पावे। हो चारो जुग परताप तुम्हारा। हे परसीधे जगते उजियारा। साधु संक के तुम रखवारे। असुर निकंदर राम दुयारे। हो अश्ट सीधिनों निधि के दाता। असवर दीन जान की माता। राम रसायंग तुम्हरे पासा। सदार हो रखु पत्ती के दासा। हो तुम्हरे भजन राम को पावे। जनम जनम के दुख विस्रावे। अंत काल रखु वर पुर जाई। जहां जनम हरे भात कहाई। हो और देवता चितना धरई। हनुमत से इसर्व सुख करई। संकट कटे मिटे सब पीरा। जो सुम्हरे हनुमत बर बीरा। हो जया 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 हनुमान गुसाई। कृपा करव गुरुदेव किनाई। जो सत्वार पाट कर कोई। छूट ही बंदे महा सुख होई। हो जो यह पढ़े हनुमान चालिसा। हो एसी धी साखी गौरी सा। तुलसी दास सदाहरी चेरा। कीजे नाख हिदे महडेरा। पवन तनया। संकट हरन। मंगल मूरतिरू। राम लखन सीता सहित। रिदय वसं सुरभू। हम सिवजी के अवतारपली की कथा सुनाते हैं। पावन कथा सुनाते हैं। सियाराम से हनुमान वरदान को पाते हैं। हम कथा सुनाते हैं। हम शिवजी के अवतारपली की कथा सुनाते हैं। सियाराम से हनुमान वरदान को पाते हैं। हम कथा सुनाते हैं। तो मेरू टरू पी अवतार, करुपा कि तो का उतार। माता अंजना ने रिशिगातम से हैस्राप पाया। बनो कुवारी ही माता तुम प्रोध में बतलाया। जिस खारण से अंजना एक गुफा में आई हैं। किसी भिनर का मुखना फिर वो देखना चाही है। उसी समय शंकर ने मोहिनी रूप को देखा है। कामुकता के कारण अपने अंश कुत्यागा है। ब्रह्म्हा ने तब आकर शिव को राजिय बतलाया। शापित अंजना गुफा में बैठी उनको समझाया। जाओ भोले गुफात्वार ब्रह्म्हा बतलाते हैं। पावन कथा सुनाते हैं। सियाराम से हनोमान वरदान को पाते हैं। हम कथा सुनाते हैं। तुम्हे रूत्रे रूपे अवितार करू भाकितो का उतार। फिर तो भोले गुफात्वार पर आही जाते हैं। बोली अंजना है सादूना बाहर आऊंगी। गौतम के उस स्राप को फिर विर खांकर पाऊंगी। बोले भोले प्यास लगी है पानी मैं चाहूं। उससे पहले लेलो दिख्छा ये मैं बतलाऊं। गुफा छित्र के पास में कान को माता लाई है। शिव ने डाला अंस कान में ते भी घबराई है। असली रूप में आकर भोले सब समझाते हैं पावन कथा सुनाते हैं। सिया राम से हनुमान वरदान को पाते हैं हम कथा सुनाते हैं। तुम्हे रूत्रे रूप में आवितार करो भाकितो का आवितार। आपका पुत्र तो राम भक्त हनुमान कहाएगा। जिसके तपसे आपका कुलसा रातर जाएगा। फिर तो भगतो मंगलवार का शुभ दिन आया है। हनुमान को मा अंजना ने उस दिन पाया है। एक दिन सूर्य को हनुमान ने फल है समझ लिया। भूख से व्याकुल होने पर फिर उनको निगल लिया। तीनों लोक में अंधिकार भगतों फिर छाया है। जन जीवन ने फिर तो हाँकार मचाया है। सभी देवता हनुमान को फिर समझाते हैं, पावन कथा सुनाते है। सिया राम से हनुमान वर्दान को पाते हैं, हम कथा सुनाते हैं। तुम्हें रूत्रे रूपे अवितार करू भगितों का उतार हनुमान जी किसी देव की बात न माने है सुर्य को मुख में रखे रहे वो जिद को ठाने है फिर तो क्रोध में इंद्रे निवन पर किया वज्र प्राहार हाल बेहाल हुआ पली का सुर्य जी आए बाहर पवन देव ने जाना तो फिर तुरत ही आए है क्यूं चलाया वज्र इंद्र पर क्रोध दिखाए है प्राण वायु को पवन ने फिर तो रोक है लिया मरने लगे है लोग धरा पर ये क्या है किया फिर तो प्रम्हा पवन देव को अति समझाते है पावन कथा सुनाते है सिया राम से हनुमान वरदान को पाते है हम कथा सुनाते है तुम्हे रूत्र रूप में आवितार कर भगितो का उतार तुम्हे रूत्र रूप में आवितार कर भगितो का उतार फिर तो इंद्र ने हनुमान को वजर बनाया है सब देवों से वरदान हनुमत ने पाया है वहां से फिर तो हनुमान रिश मूख परवत आये देख बली के अचर जरिश के सुत है घबराये जाकर अपने पिता को सारा हाल सुनाया है क्रोध में रिश मूख ने बली का बले भुनाया है हनुमान फिर किस किंधा परवत पर है आये वानर राज सुक्रियू की फिर तो शरन पाये फिर तो अवद में स्री राम जी जन में जाते हैं तो में रूत्र रूप में आवितार कर भागितो का उतार तो में रूत्र रूप में अवितार कर भागितो का उतार शिवशं करने रामक दर्शन करने है चाहे भोले बाबा हनूमान को फिर है बुलवाई बनके मदारी भोले नात जी अवध में आते हैं बड़ा ही अदभुत खेल दिखाकर सब को रिछाते हैं सिरी राम जी हनूमान को राज बताते हैं एक दिवस स्री राम जी पावन वास को आते हैं कुशकिंधा परवत पर राम लखन फिर आए हैं हनुमान जी राम और सुग्रिव मिलाए हैं सिरी राम फिर सब को सारा हाल बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं सियाराम से हनुमान वर्दान को पाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम्हें रूत्र रूप में अवितार कर भगितो का उतार कर भगितो का उतार एक दिवस सुक्रीव ने अपना हाल पताया है क्रोध में आकर राम ने बली को स्वर्ग पठाया है फिर तूँ वानर से नारामक संग में आई है सागर टट पर पहुँचे फिर तो युक्त बनाई है हनुमान को सबने बल फिर याद दिलाया है सिरी राम का नाम ने बली तो लंका आया है सीता मा से मिलकर अच्छे का संगार किया लाए सिया की सुध लंका को पूरा जला दिया फिर तो सागर से तु बना सब लंका आते हैं पावन कथा सुनाते हैं सिया राम से हनुमान वरदान को पाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम्हे रूत्रे रूपे अवितार कर भगतों का उतार तुम्हे रूत्रे रूपे अवितार कर भगतों का उतार ब्रात लखन्ने ताना उदन को फिर है ललका रहां सिरी राम और हनुमान कई दैत्यों को मारा एक दिन रावन सुतने लखन को शक्ति मारी है लाएस जीवन प्राणों की बली डोर संभाली है फिर तो राम हनुमान को हिरतैसे है लगाया भाई के जैसा प्यार बली भगवन ने दर्शाया एक दिवस हनुमान ने अहिरावन को संहारा राम चंद्र ने लंक पती रावन को है मारा लेकर माता सीता सब अबध में आते हैं पावन कथा सुनाते हैं सियाराम से हनुमान वरदान को पाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम्हे रूत्र रूप में अवितार करू भाकितो अका उतार तुम्हे रूत्र रूप में अवितार करू भाकितो का उतार एक दिन माता सीता सब को बाट रही उपहार हीरों वाला हनुमान को दिया मातने हार हनुमान ने एक एक मोती दात चबाया है काट काट कर हर एक मोती धरा गिराया है लंका पती राजा भिविशन बली से है बोले प्रेम नहीं क्या रामसिया से अपो शब्द बोले आखिरवानर क्या जाने की प्रेम क्या होता है बोले हनुमत मेरे अंदर सी राम तो है फिर तो सीना फाल के हनुमत जी दिखलाते हैं बावन कथा सुनाते हैं सी राम से हनुमान वरदान को पाते हैं हम कथा सुनाते हैं तो मेरो तरू पया वितार कारू भाकितो का वितार तो मेरो तरू पया वितार करू भाकितो का वितार हनुमान के सीने में बैठे तेरा मसियां देखके अचरज सबने दात से अंगुल दबा लियां अजड अमर का मा सीता ने दिया हैं फिर वरदान तुम सा भक्त न हुआ कोई न होगा बोले राज राम कथा जहां होवे वहां हनुमत जी आते हैं हनुमान की गाथा सुन जन भाउतर जाते हैं डीयस पाल ने राम भक्त की गाथा गाई हैं मुनेंद्रे प्रेम जी सुमिर शारदा कलम चलाई हैं परम भक्त बजरंग राम के जाने चाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सिया राम से हनुमान वरदान को पाते हैं हम कथा सुनाते हैं तो में रूत्रे रूप में अवितार कर भक्त का उतार तो में रूत्रे रूप में अवितार कर भक्त का उतार